अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वतना घंटी बजा देना, ताकि जब मैं ओनलाइन आओ, तो तुम्हारे फोन की भी घंटी नमस्कार दोस्तों, इस समय की पहले बड़ी कुसकबरी हम आपके सामें रखना चाहेंगे, UP DLAD एडमिसन को लेकर एक बहुत ही बड़ी कुसक जिन बच्चों का कमेंट आए कि सर हम UP से DLAD कर सकते हैं कि नहीं, दिल्ली से कमेंट आया, ठीक है, इसलिए कहते हैं, आप लोग कमेंट करिए, आपका रिप्लाई किया जाएगा, और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व भी की जाएगी, ठीक है ना, तो सिब कमेंट करने से यह न मिसन हो सकता है, जी आँ दोस्तों, अब आपको मौका मिल पाएगा, ठीक है, बहुती बढ़ियां वाली खबर है, जो कि अभी हम आपके सामने रखेंगे, जी आ यह अब तयारी की जा रही है, उत्तर प्रदेश का निवासी होने की बादिता समाप्त करने की तयारी है, इसी विडियो करना, भूल जाते हैं, विडियो को सेर करना है, लाàiप करना है, और कमेंट भी करना है, फिर से, जी आँ दोस्तों, आपका जो भी डाउट होगा, कमेंट कर येगा, हम आपको इसी वीडियो में अपना वाट्सअप नमर देंगे, कमेंट बॉक्स में लिंक दे प्रवेस के समय होने वाले वलेकी जास में भीरती को उत्तरप्रदेस में अपने ग्राज अनपत्र का सच्छा मदिकारी द्वहरा प्रवेस की दिती तक जारी किया आगे निवास प्रमाड पत्र प्रस्तुत करना निवारी होगा अन्यसा कि स्थिती में अब भेरती कावेदन पत्र निरस्त कर दिया जाएगा पहले दोस्तों ये नियम था लेकिन अब इसको हटा दिया जाएगा ठीक है ये पूरे चांसर अब बन चुके हैं क्योंकि नियूश प्रेपर की कटिंग अब आपके सामने पूरी अपडेट अभी हम आपके सामने रखेंगे आप लोग के दोस्तों और भी कमेंट से सर मेरे हाई स्कूल में 45% इंटर में आपको मिल पाएगा देखिए हर जगे आप लोग ठीक है न मुझे प्रैवेट कॉलेज बिहार में लेना है या मैं बिहार के कॉलेज से पढ़ना चाहूं तो क्या पॉसिबल है देखिए हर एक डीलेट का फॉर्म अलग आता है बिहार डीलेट का फॉर्म अलग से आता है थीक है UP DL8 का फॉर्म अलग से अगर आपने UP DL8 का फॉर्म बरेंगे तो आप UP में ही एडमिशन पाएंगे इंजिनेरिंग किया हूं, बीटीसी कर सकता हूं, प्लेस रिप्लाइ दीजेगा, देखे एक बात बता दे, डीएलेट करने के लिए आपकी मिनिमम योगता ग्रेजवेशन है, ठीक है, डीप्लोमा के शात्र नहीं कर सकते हैं, आपको ग्रेजवेशन करना पड़ेगा, अगर अपने ग्रेजवेशन कर लिया है, तो आपका यूपी डीएलेट में एडमिसन हो सकते हैं, तो पहले क्या अपड़ेट आई जड़ा देखें, दोजार चौबिस सत्र से देज भर के बैरती उत्तर परदेश से डिप्लोमा इन एलिमेंटर एजूकेशन डीएलेट का प्रसि अपड़ेट का होगा, जो पिछले कुछ सालों से डिएलेट के हजारों सीटे खाली रहने के कारट परिसान थे, सूत्रों का अनुसार सातन इस सर से दूसरे राज्यों के बैरतियों के डिएलेट में प्रवेश को लेकर पूछ ताच हुई है, परिच्छा अनिमक पादिका अनिवारता नहीं रह गई है, पहले दोस्तों ये था है, अगर आपको यूपी में टीचर बनना तो यहां का निवासी जरूरी था, ठीक है, 69 जा सिच्छक बढ़ती के मामले में हाई कोट ने यूपी का निवासी होने की बादिता समाप्त कर दी थी, ऐसे में जब सिच्छ दी एलेट प्रवेस में यूपी का निवास प्रमाड पत्र की बादिता समाप्त होने का फैदा आज पडोस के बिहार, मध्य परदेश, उत्राकंड, दिल्ली और हर्याड़, आधी राज्यों के बेर्तियों को होगा, तो दोस्त ये बहुत ही बड़ी good news अब आपके सामने लंबे समय से इंतजार कर रहे थे आप लोगों की ये वाली निव जा जाए और दोस्त फैनली आई और हम लोगों की जीत हुई, कापी बच्चों के दोस्त इस बार कमेंट से ये लिए गये हैं, ठीक है न, अधर स्टेट वाले, तर डीलेट करने से क्या फायदा होगा future में डीलेट करने से फायदा आपको ये होगा, आप 1-5 की टीचर बन सकते हैं, 6-8 की टीचर बन सकते हैं, वैकेंसी आती है तो, ठीक है न, दोजार सपता इस नमबर यह सर डायट कॉलेज मिल जाएगा, बिल्कुल मिल सकता है, ठीक है न, देखे हमने आपको एक बात क्लियर कर अगर कोई बच्चा जनरल कटेग्री से तो 230 से 240 प्लस और आरची तवर्ग में 225 से लेके 235 प्लस ठीक है, ये दोस्तों बीच में नमबर 227 तो चांस बन सकता है, ठीक है, बाकि जो भी अप्डेट्स आगे, अप्डेट हम आप तक पहुंच आएंगे, और हमारा को लेकर, ठीक है, तो ये बात इंपोर्टेंट सी तो आमने आपके सामने रख दिये, ठीक है, जल्द ही दोस्तों लिंक एक्टिवेट होगा, अधिक जानकारी के लिए dl.regel.com वेबसाइट आप जानते हैं, एक और बात, सहची कहरता को लेकर अभी बदलाओ की बात नहीं अगर आप जनरल कटेगरी की स्टूडेंट हैं, तो मिनमम आपके दोस्तों, ग्रेजवेशन में 50% और आरचीत वर के जात रहें, तो आपको मिनमम 45% चाहिए होगा, ठीक है, आयू को लेकर दोस्तों, आपकी मिनमम में 18 साल होगा, 18 साल तकर आपकी उमर कम हैं, तो आप में प्राइबेट कॉलेश की फीस एक साल के 41,000 होती है, दो साल के 41,000 और जोड़ी है, तो दो साल में आपको टोटल बयासी हजार पेइमेंट करना पड़े का फीस है, उसके बाद प्रैक्टिकल के नाम पर अलग से पैसा वसूला जाता है, एक्जाम मिशन फॉर्म के नाम पर अलग से पैसा लिया जाता है, ठीक है, कोड़ा बहुत यह भी आप ध्यान में रखेंगे, मान के चली 10,12,000 और ठीक है, यह हो गया, और सरकारी कॉलेश की फीस एक साल की 10,200 रुपे होती है, दूसरे साल की 10,200, ठीक है, तो कितना अंतर आप देख सकते हैं, यह सरकारी क जो आधार रहेगा, वो मेरिट ही रहेगा, ठीक है, इंटरेंस की कोई बात नहीं की जा रही कि इंटरेंस एक जाम होगा, प्रवेस का आधार, एडमिसन का आधार जो तो रहेगा, वो मेरिट ही रहेगा, मेरिट आपकी कैसे बनेगी, आप लोग का हाई स्कूल में कितना प तो आपके टोटल बनेगे 240 नमर तब को जोल्डिंग 8884 तो यह दोस्तो 240 नमर आपके सरकारी कॉलेज के लिए परयापत है यह दोस्तों उसके बाद देखिए जब आप लोग फॉर्म भाल लेंगे तो उसके बाद जो आपकी मेरिट बनती है जो आपकी रैंक बनती यह सबसे इंपॉर्टेंट है ठीक है रैंक हिसाब से आपकी कॉंसलिंग होती ही पहले से लेके 20,000 तक ठीक है अगर आपकी रैंक 20,000 के अंदर है तो सरकारी कॉलेज पाने के चांसे ज्यादा होते है लेकिन उसके बाद आप जनरल के टेग्री से हैं तो की बात हो रहे है उसके बाद और जिन भी बच्चों का भी ग्रैजवेशन फानल यर का रिजल्ट नहीं आए तो ध्यान दीचे जब रिजल्ट नहीं आगा तब तक आप आप आवेजन के पातर नहीं होंगे एक अपेरिंग चात्रों को भी मौका दे देना तब यह कुसी कर देंगा मलोग को अपेरिंग यह मतलब चेक लिश्ट हैं यह सारे मतलब डाकुमेंट्स आप तयार रखेंगे हाई स्कूल इंटर ग्रैजवेशन अलॉट्मेंट लेटर यह तो आप 10,000 पेमेंट करके डाउनलूट करेंगे अविधन पत्र का प्रिंट आउट यह सब एक बात आपको बताते हैं दस एज के शात्र को बहुत ही बड़ी खुश्कबरी मिली है अब जो भी बच्चे अभी इस साल एडमिसन नहीं ले पाएं कहीं से तो अब वो यूपी में तैयारी कर लीजे क्योंकि यूपी में भरती भी बढ़ी आती है हाँ एक बात ध्यान लखेगा एडमिसन लेते समया ध्यान वहां दिखकत आ सकती है ठीक है दूर आना पड़ेगा आपको प्रवेपर देने तो क्या अब डिएलेट बीटी सी में डिरेक्ट एडमिसन कैसे होता है तो दोस्तों देखिए डिरेक्ट एडमिसन लेने के लिए आपको कम सखम रिश्टेशन करना पड़ेगा ठीक है कम्प प्रवेपर में बड़ी बात लिखी है पिछले साल दोस्तों खाली रह गए थी 70,100 सीटे सोचे 70-70,000 जब सीटे खाली रहती है तो फिर क्या किया जाता है कि सोचने कॉलेज वाले कुछ ने कुछ इस्कॉलर से पर एडमिसन ले लिए जाए प्रात्मिक स्कूलों की सिच्छ प्रसिच्छ सहस्तान की 10,602,944 निजी कालेजों की 2,22,750 कुल, 2,33,350 सीटों पर प्रवेश के लिए 3,36,117 सीटों ने अविजन किया था जिन में से 1,36,250 सीटों ने ही प्रवेश लिया तो दोस्तों देख सकते हैं पिछले साल भी 70,000 सीटे खाली ठीक है न तो परिसान न नमबर बहुत ही कम है तो कहीं न कहीं आपको एडमेसन मिलेगा फिर मिलते हैं श्टेकनेक्टिट आपका दिल सुखो